हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करेंगे कि सी को जब हम पढ़ते हैं कोई भी वर्ड में तो कब उसको स पढ़ा जाएगा और कब उसको क पढ़ा जाएगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना, आराम से समझ में आ जाएगा कि कब c को स बोला जाएगा, किस कंडीशन में, और किस कंडीशन में c को क बोला जाएगा। दोस्तों स्वागत करता हूं apna teaching channel और दोस्तों मैं RAHULVERMA। दोस्तों स्टार्ट करने से पहले दो छोटी सी लाइन, जो बीत गया उस पर बात मत कीजिए, जो बीत गया उस पर बात मत कीजिए, और जो वक्त बच गया उसे बर्बाद मत कीजिए। दोस्तों आज भी बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि काश मैं स्कूल से स्टार्टिंग से मैं इंग्लिश पढ़ता या एक एक दो दो मीनिंग याद करता, एक एक दो दो सेंटेंस याद करता तो आज मेरी इंग्लिश अच्छी होती। आज मैं 20-25 साल का हो गया हूँ तो आज मुझे इंग्लिश बहुत अच्छी तरीके से आती। ठीक है, हर कोई यही सोचता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आज भी अगर आपने स्टार्ट किया ना तो भी आप सीख जाओगे। अगर आज स्टार्ट नहीं किया ना, आज भी यही सोच रहे हो कि, अ, बीते हुए समय को याद कर रहे हो और आज भी यही सोच रहे हो काश मैं स्टार्टिंग से करता, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि 10 साल बाद भी आप यही कहोगे कि काश मैं उस दिन स्टार्ट कर देता तो आज मेरी इंग्लिश अच्छी होती। तो दोस्तों आज से स्टार्ट कीजिए, बीते हुए दिन को भूल जाइए, अब जो हुआ सो हुआ, बट अब जो आगे होगा वो बेटर होगा। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। अब किसी भी वर्ड में अगर सी के बाद आई, ई या वाई रहे तो c को स पढ़ा जाता है। दोस्तों c को स कब पढ़ा जाएगा? जब कोई भी वर्ड है उसमें सी के बाद आई आई, ई आई या वाई आई इनमें से कोई भी मिले तो सी को हम स पढ़ेंगे। एग्जाम्पल देख लो दोस्तों, जैसे अपना है सेंटर, सेंटर में क्या आ रहा है? सी के बाद ई आ रहा है, ई आई या वाई आई या आई आई, तो इनको क्या पढ़ेंगे? c को स से स्टार्ट करेंगे, स से बोलेंगे। यहाँ सी के बाद ई आ रहा है तो इसको क्या बोल रहे हैं? सेंटर। इसको क्या पढ़ रहे हैं दोस्तों? सेंटर। यहाँ साइकिल है तो साइकिल में सी के बाद वाई आ रहा है तो इसको हम क्या पढ़ रहे हैं? साइकिल। अगला है दोस्तों सर्कल, तो सी के बाद यहाँ आई है तो इसको क्या पढ़ेंगे? स पढ़ेंगे, तो सर्कल। इस प्रकार जब भी सी के बाद ई आई या वाई आई या आई आई इनमें से कौन सा भी एक आए तो उसको हमेशा स बोलेंगे, स पढ़ेंगे। ठीक है, अब क्या कब पढ़ते हैं वो भी देख लो दोस्तों। किसी भी वर्ड में सी के बाद आई ई वाई वाले वर्ड को छोड़कर सभी को क पढ़ा जाता है। क कब पढ़ा जाएगा दोस्तों? जब जो भी कोई वर्ड है उसमें जहां भी सी है तो सी के बाद आई आई, ई आई, वाई आई इनको छोड़कर, इनको छोड़कर जो भी रहेगा, इनको छोड़कर जो भी alphabet रहेगा तो उस सी को हम क्या पढ़ेंगे? क्या पढ़ेंगे। एग्जाम्पल दोस्तों, जैसे कि जैसे दोस्तों अपना कैट है, कैट में अपना क्या आ रहा है, सी के बाद ए आ रहा है, ठीक है, ई आई वाई नहीं आ रहा तो ए आ रहा है, तो इसको क्या पढ़ेंगे, कैप, क्या पढ़ेंगे सी को, तो कैट हो गया। काउ को हम यहाँ का, सी के बाद क्या आ रहा है, ओ आ रहा है, आई ई वाई नहीं आ रहा, तो इसको क्या पढ़ेंगे, कै पढ़ेंगे। इसी प्रकार कंफ्यूज को भी यहाँ ओ आ रहा है तो यहाँ भी क्या बोलेंगे इसको। कॉन्फिडेंस देख लो दोस्तों, कॉन्फिडेंस को हम क्या पढ़ेंगे, कॉन्फिडेंस को, कॉन्फिडेंस को भी यहाँ सी से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। और इसको सर, आ, इसको देख लो क्रिकेट को, क्रिकेट को हम क्या पढ़ेंगे दोस्तों, क्रिकेट ही पढ़ेंगे। यहाँ सी के बाद क्या आ रहा है, आर आ रहा है, आई नहीं आ रहा, सी के जस्ट बाद आई नहीं आ रहा ना, तो यहाँ सी के बाद आर आ रहा है, ना ही ई आ रहा है, ना ही आई आ रहा है, ना ही वाई आ रहा है। यहाँ आर आ रहा है तो आर आ रहा है, तो सी को हम क्या पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे। यहाँ भी सी के बाद के आ रहा है, आई ई और वाई नहीं आ रहा है, तो यहाँ भी क्या पढ़ेंगे। अब दोस्तों आपको कमेंट द्वारा बताना है कि इसको क्या पढ़ा जाएगा, सी डबल ओ एल को क्या बोलेंगे, ठीक है। दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और दोस्तों apna teaching channel पे नए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना और जो घंटे का निशान है उसको दबा देना, जिससे नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और दोस्तों कमेंट द्वारा बताना कि वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी, नहीं लगी दोस्तों। और दोस्तों प्लीज़ इसको ज़्यादा शेयर करना। और दोस्तों apna teaching channel पे आपको फ्री में हर कॉम्पिटिशन की तैयारी करवाई जाती है, आराम से फ्री में घर बैठे तैयारी कर सकते हो। और दोस्तों अगर आपने फुल सपोर्ट किया तो यहाँ हर क्लास लाइव मिलेगी आपको, आराम से बेस्ट फैकल्टी के, फैकल्टी के द्वारा फ्री ऑफ कॉस्ट पे आराम से पढ़ सकते हो दोस्तों, कोई पैसे देने की जरूरत नहीं होगी। तो apna teaching channel सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा शेयर कीजिए। थैंक यू फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।